So guys, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Motorola की एक और नए स्मार्टफोन की जो कि कुछ टाइम पहले ही Greek badge पर लिश्टेड हुआ है और इसकी काफी specs लिख हुई है दोस्तों, Motorola की G-series में कई स्मार्टफोन आ चुके हैं और ये स्मार्टफोन भी हमें G-series का ही देखने को मिलने वाला है जो कि होने वाला है Moto G9 Play So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे इस phone के specs की साथ ही बात करेंगे इसके price and launch date के बारे में तो दोस्तों, सौगत है आपका tag रोज पर जानकारी के लिए वीडियो में अंट तक बनी रहें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लाएं ताकि आपको stack वीडियोज मिलती रहें So दोस्तों, Motorola ने कुछ टाइम पहले ही Motorola One Fusion Plus के साथ में वाफसी की है और इसके बाद एक के बाद एक मौल लेके आ रहा है वो भी काफी कम बजट के अंदर तो सबसे पहले बात करते हैं इसके डिस्पले की तो इसमें आपको 6.3 इंच की HD Plus LCD IPS डिस्पले देखने को मिलती है जो की बाटर डॉप नौच के साथ में आएगी डिस्पले के बाद दूस्तों अगर बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस की तो गरीगवेच की लिस्टिंग के अकॉर्डिंग इसमें आपको Snapdragon 662 सौच अपसेट दिया गया है जो की 1.8 GHz पर क्लॉग्ट है साथ इस फॉन में आपको 4GB RAM और 128GB internal storage दी गई है जो की 512GB तक बड़ा ही जा सकती है अगर बात करें इसके डिजाइन की तो Moto G8 Play की सिमिलर ही इसके डिजाइन रखी गई है फ्रंट से इसके डिस्पले पर बाटर डॉप नॉच का डिजाइन दिया गया है साथी back में आपको plastic की body दी गई है बात करें इसके camera's की तो इसमें आपको तुरपल camera setup देखने को मिलता है जिसमें 16 Megapixel का man camera, 8 Megapixel का wide angle camera and 5 Megapixel का depth sensor दिया गया है फ्रंट में आपको 13 Megapixel का camera provide कराए गया है जिससे आप selfie और video calling कर सकते है इस phone की एक और highlight है दुस्तों और भो है इसकी battery जियां दुस्तों Motorola की बाकी smartphones की तरह इसमें भी आपको एक बड़ी battery provide कराए गई है जो कि 5000 mAh की होने वाली हो 20 वर्ट फास्ट साजिंग support के साथ में आएगी अगर कुछ और detail की बात करें तो इसमें आपको 3.5 mm का audio jack दिया गया है इसके अलावा इसमें आपको fingerprint scanner का support back में दिया गया है European market में यह officially launch हो चुका है और इसका price लगवक 13,000 से start है लेकिन अगर यह Indian market में आता है तो इसका definitely थोड़ा सा price कम होगा और इसका starting variant आपको 15-20,000 में देखने को मिल जाएगा यह smartphone आपको 30 जुलाई तक market में देखने को मिल जाएगा तो गई साफ है बताइए कि आप Moto G9 Play के वारे में क्या सुचते हैं और क्या आप इसके लिए interested होंगे अगर आपका कोई और भी comment हो तो आप लेख सकते हैं फिलाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों अगर वीडियो चलागा हो तो वीडियो को like कर देना और चैनल पर पहली वेर आया है तो चैनल को subscribe कर लिजे ताकि आपको stack वीडियो जमिलते रहें मैं मिलता हूँ आपको नेस्ट वीडियो में जब तक के लिए goodbye